Hi everyone, I am Ravi Handa और मैं आज आपके साथ आया हूं CAT 2021 के कुछ क्वांट के क्वेश्चंस डिस्कस करने के लिए। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अनअकैडमी पे हमारे दो टाइप के कोर्सेज होते हैं। एक होते हैं प्लस कोर्सेज और दूसरे होते हैं आइकॉनिक कोर्सेज। प्लस कोर्सेज में आपको लाइव क्लासेस मिलती हैं जहाँ पे कि आप टीचर्स से डायरेक्टली इंटरैक्ट करके अपने डाउट्स वगैरह पूछ सकते हैं, सारे टॉपिक्स पढ़ सकते हैं। उसके साथ में आपको वीकली टेस्ट, स्टडी मटेरियल और unlimited access to all the teachers on the platform भी मिलता है। ओवर एंड अबव दैट, अगर आपको एक्सपर्ट गाइडेंस की ज़रूरत है, वन ऑन वन मेंटरिंग की ज़रूरत है, तो आप हमारा आइकॉनिक प्लान देख सकते हैं, जहां पे हमारे एक्सपर्ट्स आपको पर्सनली गाइड करेंगे आपकी स्टडीज़ का प्लान बनाने में और आपके मॉक्स को एनालाइज करने में। और इसमें वो सारे फीचर्स तो रहेंगे ही रहेंगे जो कि प्लस में रहते हैं। तो चलिए आपको मैं आज के एक स्पेशल ऑफर के बारे में बता दूं। 6 महीने का सब्सक्रिप्शन आज हम आप लोगों को फ्री में दे रहे हैं। हाँ, मतलब आपको 12 महीने का कम से कम लेना पड़ेगा, तो उसके साथ में 6 महीने एडिशनल, और इसके लिए आपको हांडा कूपन कोड का इस्तेमाल करना पड़ेगा। अगर आप हांडा कूपन कोड का इस्तेमाल करते हैं तो आपको 6 महीने का एडिशनल सब्सक्रिप्शन फ्री मिलेगा and you will get a 10% discount on all our plans. तो ये एक बम्पर डबल ऑफर है, 6 महीने एक्स्ट्रा फ्री, 10% फ्री और, अ, 10% ऑफ, और इसके लिए आपको सिर्फ हांडा कूपन कोड का इस्तेमाल करना है। तो ये तो हो गई हमारे प्लान्स की बात। Let's have a look at the question now. In this particular question we are given onion is sold for 5 consecutive months at the rate of 10, 20, 25, 25 and 50 per kg. तो पांच अलग-अलग महीने के प्राइसेस मुझे गिवन हैं। A family spends a fixed amount of money on onion for each of the first 3 months. तो पहले 3 महीने में वो लोग same amount of money spend कर रहे हैं, मुझे पता नहीं कितना कर रहे हैं, but same amount of money spend कर रहे हैं, and then spend half of that amount on onion for each of the next 2 months. तो पहले महीने में अगर वो 50 रुपए कर रहे थे तो आगे के महीनों में वो 25-25 रुपए कर रहे हैं। The average expense for onion in rupees per kg over the 5 months. तो ये 5 वैल्यूज मुझे गिवन हैं, इनकी ओवरऑल एवरेज मुझे निकालनी है। तो चलिए देखते हैं।
तो मान लो प्राइस पर केजी, ये तो मुझे गिवन है, मान क्या लो दस रुपए, बीस रुपए, twenty five rupees, twenty five rupees and twenty five rupees. Suppose the amount that they are spending their expenses पहले तीन महीने में बराबर, उसके बाद में हाफ हाफ, तो मैं इसको सौ रुपए मान लेता हूं पहले तीन महीने के। क्यों? कैलकुलेशन आसान हो जाएगी और किस लिए। और आगे के दो महीने में फिफ्टी फिफ्टी मान लेता हूं। तो अब I am sorry, I think यहां पे मैंने इसको गलत लिख दिया, this should be fifty, last वाली जो वैल्यू है। तो अब मैं देखूंगा कि वो लोग कितनी क्वांटिटी खरीदेंगे। तो पहले महीने में दस रुपए पर किलो पे सौ रुपए वो खर्च कर रहे हैं, so they will buy ten kgs. Second महीने में हंड्रेड रुपीज में ट्वेंटी रुपीज पर केजी पे hundred by twenty five kgs. Third month में hundred by twenty five four kgs. Fourth month में fifty by twenty five two kgs and final month में fifty by fifty one KG. तो ये तो थे इनके प्राइसेस, ये हैं इनके एक्सपेंसेस और ये है quantity. So what is the total money spent? अगर मैं टोटल मनी देखूं तो वो है hundred plus hundred plus hundred plus fifty plus fifty, यानी कि four hundred rupees is the total amount of money that is spent. How about the quantity? The quantity is 10 plus 5 15 plus 4 19 plus 2 21 plus 1 22. So the quantity is 22 kgs, which means my price per kg is 400 by 22, which is effectively how much? कितना होगा ये? 400 by 22 अगर मैंने किया तो ये आया 18.1818 रुपीस पर केजी। ये आ गई जी मेरी Average प्राइस, ऑप्शन में है, बिल्कुल है। सो वंस अगेन सिंपल सा क्वेश्चन था, मैं बता रहा हूं अगर आपने यहाँ एक्स मान के किया होता ना तो भारी हो जाता, बट अज्यूम करने का ऑप्शन था। अज्यूम करने से ये क्वेश्चन बहुत ही आसान, बहुत ही सिंपल हो गया। And I would once again strongly recommend कि ये इजी क्वेश्चन की कैटेगरी में आएगा और आपको ये अटेम्प्ट करना चाहिए था। उम्मीद करता हूं कि आगे से ऐसा कोई क्वेश्चन आपको दिखेगा तो आप उसे जरूर अटेम्प्ट करेंगे और सही भी करेंगे।
सो फाइनली मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आप मेरा कोई भी कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं या अनअकैडमी पे कोई भी कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो हांडा कूपन कोड का इस्तेमाल ज़रूर करें। और आप चाहते हैं कि मैं और ऐसे ही वीडियोस बनाता रहूं, क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस डालता रहूं, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.